आप लोग अगर किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें आप लोग upsc हो गया, स्टेट पीसीएस हो गया, या और आप देखते हैं कि वनडे एग्जाम होते हैं जैसे एसएससी, बैंक, रेलवे, इस तरह के तमाम एग्जाम होते हैं। अगर आप सभी लोगों ने उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखे होंगे तो आप सभी लोगों को मालूम होगा कि आपकी परीक्षाओं में सूचकांक यानी कि इंडेक्स से क्वेश्चंस आते रहते हैं। और सिविल सर्विस और स्टेट पीसीएस में तो आप देखते हैं कि आपके पास निबंध लिखने के लिए आता है, उसमें भी आप लोग आंकड़ों का उपयोग कर सकते हैं इंडेक्स का। और आपका देखते हैं आप लोग की मुख्य परीक्षा में भी क्वेश्चंस पूछ लेता है। अभी हाल ही में आपका विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक जारी किया गया है और इस तरह का कोई सूचकांक अगर जारी किया जाता है तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी अपने पास रखा करिएगा कि पहली बार वो कब जारी किया गया था, कौन सी संस्था जारी करती है, उस संस्था के बारे में भी एक नॉर्मल जानकारी रखना है आपको। भारत की स्थिति क्या है, भारत के पड़ोसियों की स्थिति क्या है, और आप देखिए कि टॉप पर कौन बना हुआ है, नीचे से टॉप कौन कर रहा है, किन बातों को ध्यान में रखते हुए इस इंडेक्स को जारी किया जाता है। इस तरह की तमाम जानकारी आपको अपने पास रखना चाहिए। और वैसे भी आप देखिए कि मीडिया को लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहते हैं, लेकिन हमारे देश की मीडिया का क्या हाल है आप सभी लोग जानते भी हैं। और आप देखिए कि मुझे लगता है कि आप लोगों को हैरानी नहीं होना चाहिए जो हमारे इंडेक्स में जो हमारी स्थिति की में गिरावट देखी जा रही है, और इसके लिए हमारे देश की मीडिया जिम्मेदार है। अधिकतर मीडिया आप देखिए कि सच दिखाने से कतराती है, और या देखिए ऊपर से दबाव देखने को मिलेगा और हकीकत नहीं दिखा पाती है, तो उसी का परिणाम भी आप लोगों को सामने दिखाई दे रहा होगा। देखिए एक बार आप लोग भारत देख लीजिए, हमारे प्या-, हमारी प्यारी पृथ्वी है, और एशिया में जाएंगे तो आप लोग हमारा प्यारा भारत देखने को मिल जाएगा। यहाँ और अच्छे से आप लोग देख सकते हैं, आपका पड़ोसी हो गया श्रीलंका, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चाइना, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार। इन सब के बारे में भी एक सामान्य जानकारी अपने पास रखा करिएगा। इस तरह के क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है। और मुझे लगता है मैप तो आपको कंठस्थ याद होना चाहिए कि आपके कितने राज्यों की सीमा कौन से राज्य से लगती है, किस राज्य की सीमा कितने देशों से लगती है। इस तरह के तमाम क्वेश्चंस आ जाते हैं आपकी परीक्षाओं में। Press freedom index, बेशक प्रेस को लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहा जाता है, लेकिन इसकी आज़ादी और स्वतंत्रता को लेकर स्वतंत्रता को लेकर तमाम बातें की जाती हों, लेकिन भारत में इसकी स्थिति ठीक नहीं है। अनगिनत मीडिया हाउस, हाउस वाले भारत में प्रेस की स्वतंत्रता चिंताजनक स्थिति में है और इस मामले में भारत लगातार पीछे जा रहा है। यह हम नहीं बल्कि रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, जिसे आप लोग RSF के द्वारा जारी की गई रिपोर्ट में ये बात कही गई है। और इस रिपोर्ट की अगर हम लोग बात माने तो प्रेस, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत को 150वां स्थान मिला है। कितना? 150वां स्थान मिला है। मान लीजिए कि आपकी क्लास में आप लोग देखिए कि 180 बच्चे बैठे हुए हैं और अगर आ, किसी का नंबर 150वां आता है तो आप लोग क्या कहेंगे कि उस बच्चे की स्थिति उसमें ठीक है, उसका रिजल्ट ठीक है, वो पढ़ाई लिखाई में ठीक है? बिल्कुल नहीं। आप देखिए कि वो नीचे से टॉप कर रहा है। किससे? नीचे से टॉप कर रहा है। और पिछले साल अगर आप देखें तो भारत इसमें 142वें स्थान पर था, यानी कि आठ पायदान नीचे पहुंच चुका है भारत। और पड़ोसी देशों में अगर आप वही स्थिति देखें तो मंग, जो इसमें आप देखेंगे पाकिस्तान हमारा जो पड़ोसी है, उन्नीस सौ सैंतालीस तक आप सभी जानते हैं कि हमारा ही हिस्सा था, लेकिन कुछ स्वार्थी नेताओं के कारण भारत से बंटवारी हो, बंटवारा होकर अलग हो गया था। तो पाकिस्तान का एक सौ सत्तावनवां स्थान है, श्रीलंका का एक सौ छियालीसवां स्थान है, बांग्लादेश एक सौ बासठवें स्थान पर है, म्यांमार एक सौ छिहत्तरवें स्थान पर है। और इस रैंकिंग में कुल 180 देशों को शामिल किया गया था, ये भी आप लोग मालूम रहिएगा। और आप सभी जानते हैं कि जो पाकिस्तान है वहाँ मीडिया कुछ बोल नहीं पाती है, कुछ लिख नहीं पाती है, उससे अच्छी तो हमारे ही स्थिति हमारे ही देश में है। और अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि हमारी रैंकिंग में गिरावट का एक और कारण है। आपने देखा होगा अगर पत्रकार सच्ची घटनाएं लिखते हैं, सच्चाई लिखते हैं, तो उनके पास केस कर दिया जाता है, उन्हें जेल की हवा भी खानी पड़ती है। तो इसलिए आप देखिए कि पत्रकार भी शामिल हो जाते हैं उस खेल में। और म्यांमार में तो आपने देखा है तख्ता पलट हुआ था, तो म्यांमार की क्या स्थिति होगी आप सभी जान रहे हैं, एक सौ छिहत्तरवें स्थान पर है। नेपाल जो हमारा पड़ोसी है इसकी स्थिति में सुधार देखा गया है। 2022 में विश्व प्रेस सूचकांक के अनुसार नेपाल वैश्विक रैंकिंग में छिहत्तरवें स्थान पर है, यानी कि हमसे अच्छी स्थिति में है नेपाल। और जबकि पिछले साल एक सौ छहवें स्थान पर था, तो अच्छी सुधार देखा गया है। वहीं पाकिस्तान एक सौ पैंतालीसवें स्थान पर था, श्रीलंका एक सौ सत्ताईसवें स्थान पर था, बांग्लादेश एक सौ बावनवें स्थान पर था, म्यांमार एक सौ चालीसवें स्थान पर था। यानी कि कहने का मतलब है कि ये 2021 की बात हो रही है। कब की बात हो रही है? 2021 की। और इसमें अगर टॉप रैंकिंग अगर आप लोग देखें तो स्वतंत्रता के मामले में इस साल नॉर्वे पहले स्थान पर है, डेनमार्क दूसरे स्थान पर है, स्वीडन तीसरे स्थान पर है और एस्टोनिया चौथे स्थान पर है, फिनलैंड पांचवें स्थान पर है। तो आप लोगों को टॉप ऊपर के तीन जरूर याद रखना है, नॉर्वे पहले पर, डेनमार्क दूसरे पर, स्वीडन तीसरे पर, ठीक है। और इसमें अगर आप देखें तो पिछले साल चीन एक सौ पच-, एक सौ सतहत्तरवें स्थान पर था, इस बार एक सौ पचहत्तरवें स्थान पर है। कितने? एक सौ पचहत्तरवें स्थान पर है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। आप लोग उत्तर कोरिया देखेंगे तो ये एक सौ अस्सीवें स्थान पर है, यानी कि नीचे से टॉप कर रहा है, आप देखेंगे उत्तर कोरिया, तो जरूर ये भी याद रखिएगा। इससे भी क्वेश्चंस पूछ लेगा कि सबसे बुरी स्थिति में कौन सा है, अंतिम पायदान पर कौन था, तो उत्तर कोरिया। और आप सभी जानते हैं कि उत्तर कोरिया तो तानाशाही एक तरह से रवैया रखता है और वहाँ मीडिया की स्थिति खराब होना स्वाभाविक सी बात होती है। ये तो बात हो जाती है 2020 के जो आंकड़े आए हुए हैं उसके बारे में, अगर उनसे क्वेश्चन आता है तो आराम से आप लोग आंसर दे पाएंगे। लेकिन अब हम लोग बात कर लेते हैं जो आपका विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक जो जारी करता है, ये आप देखेंगे कि रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, ये आप देखेंगे गैर सरकारी गैर लाभकारी संगठन है जो प्रेस की स्वतंत्रता की वकालत करता है। इसकी स्थापना अगर आप देखें तो 1985 में की गई थी और आपको मालूम होना चाहिए इसका मुख्यालय पेरिस फ्रांस में है। और आप सभी को मालूम होगा अगर आप लोगों ने पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखें किस संगठनों से भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो इस तरह के संगठनों के बारे में एक सामान्य जानकारी अपने पास जरूर रखा करिएगा। क्या रखा करिएगा? जरूर अपने पास रखा करिएगा। दो हज़ार दो से 2002 से रिपोर्टर्स सैंस फ्रंटियर या रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा प्रत्येक वर्ष प्रकाशित किया जाता है, यानी कि हर साल ये रिपोर्ट जारी की जाती है। और RSF द्वारा जारी विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक का प्रथम संस्करण 2002 में प्रकाशित किया गया था, यानी कि कहने का मतलब है कि 2002 में पहली बार ये प्रकाशित किया गया था। पेरिस स्थित रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स एक अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी गैर लाभकारी संगठन है जो सार्वजनिक हित में संयुक्त राष्ट्र, यूनेस्को, यूरोपीय परिषद, फ्रैंकोफोनी के अंतर्राष्ट्रीय संगठन और मानवाधिकारों पर अफ्रीकी आयोग के सलाह, साथ सलाहकार की भूमिका निभाता है। ओ I F एक चौवन फ्रेंच फ्रेंच भाषी राष्ट्रों का समूह है ये। यह सूचकांक पत्रकारों के लिए उपलब्ध स्वतंत्रता के स्तर का अनुमान अनुसार 180 देशों और क्षेत्रों को रैंकिंग प्रदान करता है। यह सार्वजनिक नीतियों की रैंकिंग रैंकिंग नहीं करता है, भले ही सरकारें स्पष्ट रूप से अपने देश की रैंकिंग पर एक बड़ा प्रभाव डालती हैं। हालांकि यह पत्रकारिता की गुणवत्ता का सूचक नहीं है। क्या है? सूचक नहीं है। यह सूचकांक बहुलवाद के स्तर, मीडिया की स्वतंत्रता, मीडिया के लिए वातावरण और स्वयं सेंसरशिप, कानून कानूनी ढांचे, पारदर्शिता के साथ साथ समाचारों और सूचनाओं के लिए मौजूदा मौजूद बुनियादी ढांचे की गुणवत्ता के आकलन के आधार पर तैयार की जाती है। यह सूचकांक तैयार किया जाता है। वैश्विक परिदृश्य अगर देखें तो पत्रकारिता पत्रकारिता की सूची में लगभग तिहत्तर परसेंट देश स्वतंत्र मीडिया से पूरी तरह से या आंशिक रूप से अवरुद्ध हैं और सूचकांक में 180 देशों में से केवल बारह बारह यानी कि सात परसेंट में पत्रकारिता के लिए अनुकूल वातावरण प्रदान करने का दावा कर सकता है। राष्ट्रों द्वारा कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रसार को नियंत्रित करने के लिए सूचना तंत्र का उपयोग पूर्ण रूप से किया गया। रिपोर्ट में मुख्य रूप से एशिया प्रांत क्षेत्र के बारे में चिंता व्यक्त की गई है, क्योंकि प्रेस की स्वतंत्रता पर अंकुश लगाने के प्रयास कई राष्ट्रों में राजद्रोह, राष्ट्र की गोपनीयता, राष्ट्र की सुरक्षा पर कठोर कानून बनाए। इस सूचकांक में नॉर्वे नॉर्वे यानी कि आप देखिएगा ऊपर से टॉप करता है और लगभग आप देखिए डेनमार्क हो, फिर फिनलैंड हो, या आप देखिए स्वीडन हो, यही आप देखिए हर इंडेक्स में लगभग ऊपर ही रहते हैं। क्या करते हैं? ऊपर ही बने रहते हैं। वहीं अगर भारत को देखें तो भारत पत्रकारिता के लिए खराब वर्गीकृत देशों में से है और पत्रकारों के लिए सबसे खतरनाक देशों में से एक के रूप में जाना जाता है। कौन? हमारा इंडिया यानी कि भारत, जो अपने काम को ठीक से करने की कोशिश कर रहे हैं। इस रिपोर्ट में चर्चित पत्रकारों के लिए राष्ट्रवादी सरकार द्वारा बनाए गए भयमुक्त भययुक्त वातावरण को जिम्मेदार भी ठहराया जाता है, जो अक्सर उन्हें राष्ट्र राज्य विरोधी या राष्ट्र विरोधी करार देते हैं। और आप देखिए कई पत्रकारों पर राजद्रोह का भी कानून लागू लागू हो चुका था, उन्हें जेल भी काटनी पड़ी। कश्मीर की स्थिति चिंताजनक है, जहां पुलिस और सैनिक बलों द्वारा पत्रकारों की उत्पीड़न की घटनाएं भी सामने आती रहती हैं। इन बातों को ध्यान में रखा जाता है। भारत के खराब प्रदर्शन के पीछे अगर आपसे कारण कोई पूछे तो पत्रकारों को इस तरह के हमले की पहचान कराता है जिससे पत्रकारों के विरुद्ध पुलिस हिंसा के राजनीतिक कार्यकर्ताओं द्वारा घात और आपराधिक समूहों या भ्रष्ट स्थानीय अधिकारियों द्वारा उकसाए गए विद्रोह शामिल हैं। और पत्रकारों को अक्सर सामाजिक नेटवर्क पर स्थापित समन्वित घृणा अभियानों के अधीन किया गया है। महिला पत्रकारों की स्थिति में इस प्रकार के अभियान और अधिक गंभीर हो जाते हैं। हाल ही में आपने सुना होगा कि एक स्कूल में, सरकारी स्कूल में उसने मिड डे मील में बताया कि देखिए पानी जैसी दाल मिलती है, बच्चों को खाने के लिए अच्छे से नहीं मिलता है, उस पर भी एफआईआर कर दी गई थी। आपने देखा है कि एक किसी पत्रकार ने पेपर आउट होता है, पेपर लीक होता है, उसको लेकर वो उजागर करता है, खबर लिखता है, उसे भी जेल में डाल दिया जाता है, उस पर भी तरह तरह की आप देखिए धाराएं लगा दी जाती हैं, मुकदमे लगा दिए जाते हैं। तो इन्हें बातों को भी ध्यान में रखा जाता है जब इस रिपोर्ट को या इस इंडेक्स को बनाया जाता है। प्रेस की अगर हम लोग स्वतंत्रता की बात करें तो आप देखेंगे संविधान का अनुच्छेद 19 अगर आप लोग पढ़ें तो आप देखेंगे कि इसके तहत वाक तहत वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की गारंटी देता है, जो वाक वाक स्वतंत्रता इत्यादि के संबंध में कुछ अधिकारों के संरक्षण से संबंधित है। प्रेस की स्वतंत्रता को भारतीय कानूनी प्रणाली द्वारा स्पष्ट रूप से संरक्षित नहीं किया गया है, लेकिन यह संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक का के तहत संरक्षित है, जिसमें कहा गया है कि सभी नागरिकों को वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार होगा, बोलने की स्वतंत्रता का अधिकार होगा। उन्नीस सौ उन्नीस सौ पचास में रोमेश थापर बनाम मद्रास राज्य मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने पाया कि सभी लोकतांत्रिक संगठनों की नींव प्रेस की स्वतंत्रता पर आधारित होती है। हालांकि प्रेस की स्वतंत्रता भी असीमित नहीं होती। कानून इस अधिकार के प्रयोग पर केवल उन प्रतिबंधों को लागू कर सकता है जो अनुच्छेद उन्नीस दो के तहत इस प्रकार हैं। भारत की संप्रभुता और अखंडता से संबंधित मामले, राज्य की सुरक्षा, विदेशी राज्यों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध, सार्वजनिक व्यवस्था, शालीनता, नैतिकता या न्यायालय की अवमानना के संबंध में मानहानि या अपराध को प्रोत्साहन किया जाएगा। यानी कि इन बातों को ध्यान में रखते हुए पत्रकारों को भी अपनी आज़ादी दी गई है। और एक बात और आपको बता देता हूँ, देखिए क्या है कि आपको अगर आप सत्य लिख रहे हैं और अगर सरकार ने आप देखिए कि चाह लिया कि आपका न्यूज़ चैनल या पत्रकारिता को अगर किसी को एफआईआर करनी है, किसी पर कोई केस लगाना है, तो सरकार आराम से उसकी कोई व्यवस्था कर ही लेती है।
ये हाल वैसा ही है। आप लोग देखिए, आप बाइक से कहीं जा रहे हैं, पुलिस वालों ने अगर आपको रोक लिया और आपके कागज़ तमाम तरह के सब कुछ ठीक है, फिर भी आपने देखा होगा कि पुलिस वाले चाह लेते हैं तो आपको चालान कटवाना पड़ता है। वैसे ही हमारे देश में आप देखिए पत्रकारों की स्थिति है। पत्रकार कितना भी ईमानदार है, अगर सरकार उसके पीछे पड़ गई तो आप देखेंगे कि उससे समस्याओं का सामना बहुत बुरी तरह से करना पड़ता है। और ये हाल आप देखिए वर्तमान सरकार का नहीं है, इससे पहले भी आप देखिए कि इंदिरा गांधी के समय राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया और बड़े पत, बड़े पत्रकारों को आपने देखा होगा जेल में डाल दिया गया। लेकिन उस समय भी आप देखिए पत्रकार लिखते रहे हैं, सच को लिखते रहे हैं, भले उन्हें जेल जाना पड़ा, तमाम समस्याओं का सामना भी करना पड़ा। तो इसके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर रखिएगा अपने पास। इस तरह के इंडेक्स अगर जारी होते हैं तो उन पर भी एक सामान्य जानकारी रखा करिएगा, इनसे जरूर आपकी परीक्षा में एक दो क्वेश्चंस आते रहते हैं। ठीक है, चलिए आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। और भी कुछ अगर सवाल हो आपके तो आप ज़रूर बता सकते हैं, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे।